हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम प्रोबेबिलिटी के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि प्रोबेबिलिटी का यूज कहाँ कहाँ है। तो इसको हम कह सकते हैं कि ये हमारा basically class seven, class eight, class nine और क्लास टेन की मैथ्स की बुक में आपको प्रोबेबिलिटी मिलेगी। ठीक है, अब इसको समझते हैं कि प्रोबेबिलिटी होती क्या है। तो देखो, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर हम मैथ्स के हिसाब से देखें तो दुनिया में जो है ना वो तीन प्रकार की स्टेटमेंट होती हैं। वो सबसे पहले स्टेटमेंट होती है जो हंड्रेड परसेंट ट्रू होगी। जैसे कि मैं आपको बोलूँ कि सूरज जो है वो पूरब से निकलता है, यानी कि आप हर रोज़ देखते हो सन जो है वो ईस्ट से निकल रहा है, तो इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट ट्रू स्टेटमेंट है। इसके बाद कुछ ऐसी स्टेटमेंट होती हैं जो जीरो परसेंट ट्रू होती हैं, यानी वो हंड्रेड परसेंट रॉन्ग होती है। अब ये ऐसी स्टेटमेंट होती है जैसे मैं आपको बोलूँ कि नवंबर के बाद जुलाई का महीना आ जाएगा, तो नवंबर के जस्ट बाद जुलाई तो आएगा नहीं, नवंबर के बाद दिसंबर आएगा। तो ये जो स्टेटमेंट है कि नवंबर के जस्ट बाद जुलाई का महीना आ जाएगा, ये स्टेटमेंट कैसी हो जाएगी? ये हो जाएगी हंड्रेड परसेंट रॉन्ग, यानी जीरो परसेंट सही। अब कुछ ऐसी स्टेटमेंट होती हैं जो जीरो परसेंट और हंड्रेड परसेंट के बीच में लाई करती हैं, यानी हम क्या कह सकते हैं कि वन परसेंट से लेकर नाइन्टी नाइन परसेंट तक की जो स्टेटमेंट होती हैं, इन्हीं स्टेटमेंट को हम प्रोबेबिलिटी में कंक्लूड करते हैं, यानी इन्हीं स्टेटमेंट के बारे में हम प्रोबेबिलिटी में जानते हैं और इन्हीं को निकालना सीखते हैं। तो अब ये कैसी स्टेटमेंट होती है? जैसे ये स्टेटमेंट होती है कि अगर मैं आपको बोलूँ कि कल का मैच आरसीबी जीत जाएगा, तो आप ये एक प्रेडिक्शन कर रहे हो कि कल का मैच आरसीबी जीतेगा। अब ये तो कंफर्म नहीं है कि आरसीबी जीतेगा या कौन सी टीम जीतेगी, लेकिन हम एक प्रेडिक्शन कर रहे हैं, हम एक अंदाज़ा लगा रहे हैं कि कल का मैच आरसीबी जीत जाएगा। तो यानी अभी के हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि ये लाई करेगा वन परसेंट से नाइन्टी नाइन परसेंट के बीच में। कल जब ये होगा तब हमें पता चलेगा हंड्रेड परसेंट कि ये सही स्टेटमेंट है या गलत स्टेटमेंट है। तो ऐसी स्टेटमेंट जिनको हम एक तरीके से प्रेडिक्ट करते हैं, जिनमें हम नहीं कह सकते कुछ भी सर्टेन आंसर नहीं आता है, उनको हम रखते हैं प्रोबेबिलिटी में, और जो कि वन परसेंट से नाइन्टी नाइन परसेंट तक एक्सटेंड करती हैं। अब इसको लेके सबसे ज़्यादा एग्जाम में दो प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। एक तो आता है क्वेश्चन जो कि कॉइन से रिलेटेड होता है और एक आता है आपका डाइस से रिलेटेड। अब यहाँ पे होता क्या है कि अगर हम आपसे बात करें कि कॉइन की स्टेटमेंट कैसे आएगी, तो ये आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक कॉइन उछाला गया तो बताओ उसके हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो आप कैसे निकालोगे कि वो हेड आ रहा है या टेल आ रहा है, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो इसको हम सिंपल से एक फॉर्मूले से निकालते हैं, यानी अगर हम प्रोबेबिलिटी को एक फॉर्मूले में कहें तो हम ये कह सकते हैं प्रोबेबिलिटी, जिसको शॉर्ट में हम पीई बोलते हैं, वो होती है successful outcome upon total outcomes. अब यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि सक्सेसफुल आउटकम कितने हैं और टोटल आउटकम कितने हैं किसी चीज़ के। अगर आपको ये दोनों पता चल जाए तो आप आसानी से किसी चीज़ की प्रोबेबिलिटी को निकाल सकते हो।
फॉर एग्जांपल अगर मैं अब आपसे बोलूं कि कॉइन अगर एक उछाला गया तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो यहाँ से आपको पता है कि टोटल कितने फेजेस हैं उसके जो आ सकते हैं। तो आप कहोगे कि या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, यानी टोटल टू फेजेस आ सकते हैं और उसमें से हेड आने की प्रोबेबिलिटी यानी कि वन फेज में हेड है तो इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी वन बाई टू। तो देखा कितने सिंपल तरीके से आपने निकाल लिया। इसी तरह अगर हम बात करें कि डाइस के केस में कैसे होगा, तो डाइस के केस में होता क्या है, सिक्स फेसेस होते हैं। अब यहाँ पे देखो ये डाइस के सिक्स फेसेस हैं, मान लेते हैं एक में होता है वन, एक में होता है टू, एक में होता है थ्री, एक में होता है फोर, एक में होता है फाइव और एक में होता है सिक्स। यानी ये जो लूडो का डाइस है इसमें टोटल सिक्स फेसेस होते हैं। अगर इसमें आपसे कोई पूछेगा कि ज़रा बताओ थ्री आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो थ्री आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, यानी टोटल सिक्स फेसेस आ सकते हैं, उनमें से थ्री है जो हमारा सक्सेसफुल आउटकम है वो एक जगह पे है, तो ये हो जाएगा वन बाई सिक्स। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ और क्वेश्चन कभी-कभी बनता है, अगर आपसे कभी ये पूछ ले कि ज़रा बताओ थ्री और सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, यानी थ्री या सिक्स में से कुछ भी आ जाए उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, तो ऐसे केस में आपके टोटल आउटकम तो अभी भी सिक्स ही है, लेकिन आप सक्सेसफुल आउटकम बढ़ गए हैं। पहले एक ही चीज़ आपकी सक्सेसफुल में थी, अभी थ्री भी आ जाएगा तो आपका काम चल जाएगा और सिक्स भी आ जाएगा तो चल जाएगा, तो ऐसे में हो जाएगी टू, यानी यहाँ से अगर हम बोले सक्सेसफुल आउटकम आ गया टू, तो ये आंसर हो जाएगा टू बाई सिक्स, जिसको आप बाद में सिंप्लीफाई करोगे तो आ जाएगा वन बाई थ्री। तो यानी कि यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि ये बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है प्रोबेबिलिटी का। आपको बस दो चीज़ें याद रखनी है, एक टोटल आउटकम कितने हैं और सक्सेसफुल आउटकम कितने हैं, और आप आसानी से प्रोबेबिलिटी को निकाल ले जाओगे। ओके।